Breakdownsignals के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे गाड़ी को स्टार्ट करने का एकदम आसान तरीका। गाड़ी को स्टार्ट करने में जो भी आपकी गलतियां होती हैं उनको फॉलो करेंगे, उनको बताएंगे आपको कि कौन सी कौन सी गलतियां आप स्टार्ट करने में करते हैं और आपको जो स्टेप फॉलो करने हो वो कौन से कौन से होते हैं जिसको गलत तरीका आप यूज करते हैं, जिसकी वजह से आपके इंजन पे इफेक्ट पड़ता है। और जो क्वेश्चन कमेंट वगैरह रहते हैं उन सारी चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहला कमेंट ये है कि गाड़ी को स्टार्ट करने में तीन स्टेप होते हैं क्या दो स्टेप होते हैं। गाड़ी को तुरंत स्टार्ट करके चल देना, इससे क्या इंजन को इफेक्ट पड़ता है। गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद होल्ड करना ज़रूरी होता है। तो इन बहुत सारे कमेंट वगैरह हैं, उन सभी को हम इंक्लूड करेंगे आज के इस गाड़ी को स्टार्ट रिलेटेड लेने को लेकर के सभी चीज़ें इंक्लूड करने वाले हैं। तो आज का वीडियो इसी के ऊपर है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं शुरू। दोस्तों अगर आपके पास कोई भी गाड़ी है, दो तरह की गाड़ियां होती है जिसके अंदर एक ऑटोमेटिक सेंसर वाली जो विदाउट की वाली, जिसके अंदर चाबी नहीं होती है, सिस्टम नहीं होता है चाबी लगाने वाला, उसके अंदर इंजन स्टार्ट स्टॉप वाला जो ऑप्शन दिया जाता है, एक स्विच दी जाती है, बटन दिया जाता है जिसके थ्रू आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है। दूसरा ऑप्शन एक वो होता है जो पहले की गाड़ियां हैं जिसके अंदर आपको की वाला सिस्टम मिलता है। बहुत सारे भाई कमेंट करेंगे भाई की क्या होता है, तो जो देहात मतलब रूरल एरिया में रहते हैं, गांव साइड में रहते हैं, वो चाबी बोलते हैं भाई, देसी भाषा में चाबी बोलते हैं और इंग्लिश में अंग्रेजी में उसको की बोलते हैं। तो आपके पास कोई भी गाड़ी हो, इन दोनों मॉडल के अंदर आपके पास सिस्टम जो भी हो, सबसे पहले आपकी जो स्टार्टिंग हो जाती है गाड़ी की की वाला सिस्टम चाबी वाले में, तो अक्सर आपने देखा होगा बहुत सारी गाड़ियों के अंदर चाबी के साथ लोग गुंचा बना लेते हैं, गुंचा हिलने डुलने वाला गुंचा बना लेते हैं। उस चाबी का गुंचा बनाने का मकसद ये होता है कि उसके अंदर अंदर को बाइक की चाबी, ऑफिस की चाबी, मतलब रूम की चाबी, घर की चाबी, कई सारी चाबियों को इकट्ठा करके और उसके अंदर लॉक वॉक डाल के वो अपने आ, मतलब लगा लेते हैं पेंट की बेल्ट के साथ में, वहां भी देखा होगा। और अक्सर इस चीज को बहुत ज्यादा लोग आ, मतलब इग्नोर भी नहीं करते हैं और इसको पसंद भी बहुत ज्यादा करते हैं। अगर आप कोई भी गुंछे वाला सिस्टम रखे हो ना अपनी अपनी गाड़ी के लिए, अगर आप चाहते हो कि हमारी गाड़ी में शॉर्ट सर्किट ना हो, फ्यूज वगैरह डिस्टर्ब ना हो, तो ये सर गुंछे वाला सिस्टम है उसको निकाल दो, सिर्फ चाबी रखो, सिंगल की, अगर सिंगल है तो सिंगल की रखो, और आपके पास ऑटोमेटिक सेंसर वाली जो की है वो उसको रख सकते हो। उसके अंदर तो आपको पूरा पाँच किलो का वेट लटका लो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जिनके पास चाबी वाला सिस्टम है, जिनको लगाना पड़ता है उनको चाबी, वो चाबी से आपकी क्या होता है, आपकी चाबी जब तक लगी रहती है वो गुंछा बनकर लटकती रहती है, घंटी जैसी बजती रहती है, वाइब्रेट करती रहती है। उसकी वजह से आपका जो चाबी का जो पार्ट्स होता है ना लगाने वाला इंग्लिश होता है, उसके अंदर वो घिसता रहता है, घिसता रहता है, घिसा हुआ अंदर होता रहता है। उसकी वजह से आपका शॉर्ट सर्किट होता है, आपके जो फ्यूज होते हैं वो उड़ जाते हैं। इन सब चीज से क्या है ना, आप रनिंग में कहीं भी जा रहे हो आपके साथ ये चीज हो जाती है।
तो अक्सर आपने देखा होगा कुछ बहुत सारी बाइक वगैरह होती हैं, उनकी कोई भी की लगा दो, कोई भी चाबी लगा दो, वो स्टार्ट हो जाती है। वो यही होता है, आपकी गाड़ी जितना चलती रहेगी वो हिलने की वजह से, हिलने डुलने की वजह से वो धीरे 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 डेली के हिसाब से वो घिसाव उसमें होता रहता है और उसका साइज बढ़ जाता है। अक्सर आपने देखा होगा कई सारी गाड़ियों के अंदर शॉर्ट सर्किट लगने की वजह से भी गाड़ी में आग लगी हुई है। तो ध्यान रखें, सबसे पहले आपको यहाँ से ही अपनी गलती को इग्नोर कर लेना है। अगर करते हैं ये वाली गलती तो आपको अपनी चाबी वाला गुंचा हटा देना है। और जिनके पास ऑटोमेटिक सेंसर वाली की है, जिसके अंदर सिर्फ बटन दबाओ और बाकी उसमें अंदर चाबी वगैरह लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है ना, उसके अंदर आप पाँच किलो का वेट लटका लो तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, कह रहा हूँ। दूसरी अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करने में तीन ऑप्शन जो आते हैं, गाड़ी को स्टार्ट करने में दो ऑप्शन आते हैं क्या तीन ऑप्शन आते हैं, मतलब स्टेप कितने होते हैं, ये लोगों का क्वेश्चन ज्यादा रहता है। अगर आपका भी मन में ऐसा कोई क्वेश्चन है कि गाड़ी को स्टार्ट करने में आ, दो स्टेप होते हैं क्या तीन स्टेप होते हैं, तो मैं आपको बताऊं सिंपल तरीका। गाड़ी आपके पास कोई भी हो, की वाली हो या फिर ऑटोमेटिक सेंसर वाली हो, उसके अंदर तीसरे स्टेप पे आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। दो स्टेप फॉलो करने होते हैं और तीसरे स्टेप पे आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, आप यहाँ पर आपका जो कंफ्यूजन था वो क्लियर था। दूसरी मैं आपको यहाँ पर वीडियो भी लगाऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि तीन स्टेप में कौन से होते हैं। ठीक है, तीन स्टेप में गाड़ी कैसे स्टार्ट हो जाती है। जो अभी फाइनली आपको देख रहे होंगे यहाँ पर मेरी गाड़ी जो है एक इंजन स्टार्ट स्टॉप वाला बटन है, ऑटोमेटिक सेंसर वाली गाड़ी है। ठीक है, वो लगाने वाला सिस्टम नहीं है, यहाँ पर जो लगाते हैं की वाला सिस्टम या फिर गुंछा बनाने वाला सिस्टम नहीं है। तो फाइनली अभी मेरी गाड़ी चालू है तो मैं इसको बंद कर देता हूँ। ठीक है, तो अभी जो मैंने गाड़ी को बंद किया हुआ है तो हमारी जो गाड़ी है स्टेप वाली, तो इसको अगर हम स्टेप करते हैं तो आपको लाइट, मेरा जो डिजिटल मीटर है आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, आपको ध्यान देते रहना है यहाँ पर क्या क्या आ रहा है। ठीक है, तो पहला स्टॉप मैंने इसको क्लिक किया तो आप देखेंगे यहाँ पर एक लाइट आई हुई है, येलो कलर में आपको दिख रही होगी ऊपर सिंगल लाइट है एक, और हमने फर्स्ट यूज किया है एक, यहाँ पर एक लाइट आ रही है। अब हम देखेंगे दूसरा स्टेप में हमको क्या आता है। तो हमने ये दूसरा वाला दो नंबर दो स्टेप को हमने फॉलो फॉलो किया और दो स्टेप को फॉलो करने के बाद यहाँ पर पूरी डिजिटल की जो भी मतलब इंडिकेटर जो भी होते हैं वो सारे के सारे आ गए। अब हमारी गाड़ी है ना स्टार्ट करना है तीसरे ऑप्शन पे, तो हमारी गाड़ी हमने क्लच ली, अभी क्लच का ग्रीन सिग्नल आ गया। देखो मैंने क्लच को रिलीज कर दिया, अभी मैंने क्लच को प्रेस किया तो ग्रीन लाइट आ गई, मतलब गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हो। तो तीसरा ऑप्शन मैंने यहाँ पर फाइनल क्लियर किया। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने तीसरा ऑप्शन क्लियर किया और यहाँ पर जो भी मतलब लाइट थी वो सारी की सारी जा चुकी हैं। ऊपर जो आपको रेड लाइट दिख रही होगी वो हैंड ब्रेक की है और जो मीटर के अंदर आपको रेड लाइट दिख रही है वो सीट बेल्ट की है। तो अगर हम सीट बेल्ट लगाएंगे तो ये सारी लाइट हट जाएंगी और हमारी गाड़ी फाइनली स्टेप हो गई। तो आपका जो क्वेश्चन है मन में कि हमारी गाड़ी दो स्टेप में फॉलो करना होता है क्या तीन स्टेप में फॉलो करना होता है। तो दोस्तों जो भी मैंने अभी चीज दिखाई ना, पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन, वहां पर आपको दूसरे ऑप्शन में क्या ना कुछ सेकंड वेट करना होता है। वेट क्यों करना होता है? आ, जो भी आपका इंजन होता है, मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ये फॉलो करेंगे आप, जैसे ही की को अपने दो स्टेप में ले जाएंगे, दूसरे स्टेप में, तीसरा स्टेप फॉलो करने से पहले सेकंड वाले में, तो वहां पर आपको कुछ सेकंड वेट करना है। उस वेट करने से आपका जो इंजन का ऑयल है, पंप पूरे इंजन के अंदर आ, मतलब सेकुलर करेगा पूरे इंजन के अंदर उस फॉलो करने के बाद। तो अगर आप ये तीन स्टेप फॉलो करने के बाद तीसरे स्टेप में अगर अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं तो आपकी इंजन की लाइफ बढ़ेगी। इंजन के अंदर कभी कोई घिसाव पार्ट्स में अंदर ये सब बिल्कुल भी नहीं होगा, ये चीज फॉलो करने से पहले, ठीक है। जो जब भी आपको स्टेप फॉलो करना है, जरूरी है, बहुत जरूरी है। अगर आप ये तीन स्टेप डायरेक्टली फॉलो करते हैं, बहुत अच्छी चीज है। अगर आप इन चीजों को यूज करते हैं, आपके लिए, आपकी जेब के लिए और आपकी इंजन की गाड़ी के लिए, दोनों के लिए बेहतर ऑप्शन है। अब यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करने से लेकर के बंद करने तक का हम पूरा एक्सप्लेन करेंगे कि आपको पूरी गाड़ी को स्टार्ट से लेकर के एंड तक, जो भी आप स्टार्ट कर रहे हैं और कहीं पर भी जाने के बाद बंद कर रहे हैं, तो वहां पर आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है और आपको जो गलतियां हो रही हैं उनसे कैसे बचना है। तो स्टेप वाला जो मैंने ऑप्शन था वो आपको फाइनल क्लियर कर दिया। तो जब भी आप अपनी गाड़ी के अंदर बैठें तो पहले की वगैरह के जो दो ऑप्शन होते हैं उनको फाइनल क्लियर करें। चाबी वाला है तो मैंने आपको बता ही दिया। उसके बाद आपको गाड़ी में मारना है सेल्फ, ठीक है। सेल्फ लगने के बाद कुछ टाइम आपको होल्ड करना है। जैसे मैंने अभी स्टार्ट किया हुआ गाड़ी और अभी आ, मतलब गाड़ी चल रहा है, तो आपको एक मिनट, अगर आपके पास टाइम अच्छा खासा है तो एक से दो मिनट भी ले सकते हो, नहीं तो मैक्सिमम आपको एक मिनट तो होल्ड पे रखना ही रखना है, वेट करना है आपकी गाड़ी को चालू करने के बाद। एक मिनट के बाद अपनी गाड़ी को एसी चालू करना है। यहाँ पे क्या करते हैं लोग, जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट किया, की लगाया, स्टार्ट मारा और एसी चालू की और फर्स्ट गियर डाला और चल दिए। ये पूरा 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 जो प्रोसेस है ना, वो पूरा का पूरा प्रोसेस गलत है। सिंपल तरीका समझ लो, इससे आपकी गाड़ी का नुकसान हो रहा है, आपकी जेब पे इफेक्ट पड़ रहा है। सबसे पहले आना है गाड़ी को, जो तीन स्टेप है उनको फॉलो करना है, उनमें होल्ड करना है और उसके बाद आपको गाड़ी चालू करना है। एक मिनट वेट कर लो, अच्छी बात है, चालीस सेकेंड वेट कर लो, अच्छी बात है। और उसके बाद अपनी गाड़ी का एसी चालू करना है और अपने लिए सीट बेल्ट लगा लेनी है और बाकी के जो एसी वगैरह के अपने जो फिगर होते हैं उनको आपने फाइनल कर लेना है, अपनी साइड पे कर लेना है, जहाँ भी अच्छा लगे वहाँ अपने कर लो। अगर ठंडी वगैरह का मौसम है तो हीटिंग तो देख लो। आ, गाड़ी चालू करने से पहले गाड़ी का एसी वगैरह ये बंद है क्या नहीं है, गियर शिफ्टिंग में गाड़ी पड़ी हुई है क्या नहीं पड़ी हुई है, तो ये सब न्यूट्रल वगैरह कर लो। गाड़ी का अगर एसी चालू है तो उसको चालू करने, स्टार्टर मारने से पहले एसी का जो ऑप्शन है उसको ऑन ऑफ कर दो, ऑन अगर है तो। तो कई सारे ऑप्शंस होते हैं गाड़ी को स्टार्ट करने से लेकर के बंद करने तक। अब यहाँ पर ये सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। अब बात करते हैं बंद वाला सिस्टम। कहीं से भी आप आ रहे हो, 100 किलोमीटर गाड़ी चलाई है आपने, 300 किलोमीटर गाड़ी चलाई है आपने, आपने 10 किलोमीटर का राउंड मार के अपने घर पे आ गए और जैसे ही घर पे जैसे ही स्टॉप करते हैं ना, वैसे ही अपनी गाड़ी को बंद कर देते हैं। वहां पे स्टॉप हुआ और वहां पे गाड़ी बंद। तो मैं आपसे एक सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ये वाली गलती करते हैं ना, तो आपको अपनी गाड़ी को खड़े करना है, न्यूट्रल करना है। न्यूट्रल करने के बाद उसकी जो इंजन की रफ्तार होती है ना, जो चल के आ रही है, उसको कम कर लेना है भाई। वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। जैसे ही आप होल्ड करोगे तो उसकी जो रफ्तार है वो डाउन हो जाएगी ऑटोमेटिकली। तो डाउन होने के साथ आप कुछ सेकंड वेट कर लो, जैसे आप स्टार्ट करने के बाद वेट करते हो उसी टाइम उतना ही वेट आप कर लो जब आप अपनी गाड़ी को बंद कर रहे हो उस वक्त। यही फॉर्मेट ही आप यूज कर लो। इससे क्या होता है, अब आप कहीं जा रहे हैं सौ चालीस पचास की स्पीड में, आपने तीस बीस की स्पीड में गाड़ी को साइड में लगा, पार्किंग मतलब रोड के किनारे बीस तीस चालीस पचास पे जा रहा हो, आपने साइड में ली और तुरंत बंद कर दी। तो इससे क्या होता है ना, वो जो गाड़ी की इंजन की स्पीड थी ना बीस से तीस की, उस वजह से आपकी इंजन पे इफेक्ट पड़ता है। जो भी मतलब रिसाइकलिंग वगैरह पार्ट्स वगैरह होते हैं वो एक दूसरे में वहीं के वहीं जाम हो जाते हैं, वहीं बंद हो जाते हैं तुरंत। इसके लिए मेरा कहने का मतलब ये है, अगर आप आ, कोई भी स्पीड में आ रहे हैं, कहीं भी आ रहे हैं और आपने रिवर्स करके गाड़ी लगाई या फिर आपने आ, मतलब सीधे गए और आपने पार्किंग में लगा दिया और तुरंत बंद कर दिया, वहां पर एक मिनट का वेट कर लो। जैसे कि आप गाड़ी को स्टार्ट करने में लेते हो वैसे ही आपको गाड़ी को बंद करने में भी वही चीज होल्ड वाली आप आजमा लो। इससे आपकी गाड़ी का इंजन और आपकी जेब पे पैसा बचे। सिंपल तरीका समझ लो। यहाँ पर अक्सर क्या है ना, बीस या तीस की भी स्पीड पे आपकी गाड़ी है और आपने बीस तीस की स्पीड पे ही अपने मीटर पे गाड़ी को बंद कर दिया, तो वो गाड़ी वहीं की वहीं बंद हो जाती है। उसके अंदर जो भी चक्कर मतलब अंदर के इंजन के जो पार्ट्स लगे होते हैं वो वहीं के वहीं जाम हो जाते हैं। अगर उल्टा पुल्टा इधर से उधर है तो वो वहीं बंद हो जाएगा। फिर उस सिचुएशन में आप जो गाड़ी को स्टार्ट करते हो ना, तो वहां पर वॉइस भी आती होगी किर किर इस टाइप की भी आती है। लेकिन नया गाड़ी है आपके पास तो उस टाइम आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन वही चीज़ जब पुरानी गाड़ी थोड़ा थोड़ा होने लगती है वो चीज़ मालूम पड़ती है। अक्सर आपने देखा होगा तीस हजार किलोमीटर में लोगों की गाड़ियों का इंजन खुल जाते हैं। बीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार पे लोगों की गाड़ियों का हेड खुल जाते हैं, बाल बनते हैं। तो ये सब क्यों होता है? यही वजह से होता है, जो कि गाड़ी को तुरंत बंद कर देना, स्टेप को फॉलो नहीं करना, तो गलतियां यहाँ से स्टार्ट होती हैं और आपकी गाड़ी को इंजर्ड करती हैं। इससे आपका ही नुकसान होता है।
पिछली बार तो दोस्तों अगर आपके पास कोई भी गाड़ी हो, अगर गाड़ी स्टार्ट करने में आपको इन चीज़ों की फॉर्मेलिटी को पूरा करते हैं, प्रोसेस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं, तो इससे आपकी गाड़ी का इंजन लाइफ बढ़ेगी, आपकी जेब में पैसे बचेंगे। अगर आप इन सभी चीज़ों को यूज़ करते हैं, डायरेक्टली उठाते हैं, बिना स्टेप को फॉलो करते हैं, तो एक सिंपल तरीका मैं उदाहरण आपको दे दूं, सोते हुए इंसान को ठंडे पानी से डाल के उठा दो, उसका क्या रिएक्शन होता है वो आप देख सकते हैं, वहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ठीक है, ऐसा ही आपकी गाड़ी के साथ भी ऐसा ही होता है, क्योंकि सूखी इंजन होती है, उसका जो इंजन का जो ऑयल होता है वो सेकुलर कम्प्लीटली नहीं हो पाता है, उस वजह से भी आपका नुकसान ही होता है। तो फाइनली वीडियो आप समझ गए होंगे, जब भी आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट करो, कोई भी गाड़ी हो, स्टेप को फॉलो करो, एक या दो मिनट का काम होता है, आपकी गाड़ी की लाइफ बढ़ा सकते हो और अपनी जेब में पैसे बचा सकते हो। तो फाइनली आज का वीडियो यही कंप्लीट करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय।